हेलो एवरीवन, नेक्स्ट वीडियो में हम codon bias detection के ऊपर बात करेंगे। देखिए कोडॉन बायस होता क्या है, सबसे पहले मैं हम लोगों को ये समझना ज़रूरी है कि कोडॉन बायस क्या होता है। देखिए बायसिंग क्या होती है, जैसे मान लीजिए कि कोई एक टीचर है, वो मतलब किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को पढ़ाता है तो वो कुछ बच्चों को पसंद करता है, ठीक है, क्लास में। दूसरे सब्जेक्ट का टीचर है, वो कोई दूसरा सब्जेक्ट जो पढ़ा रहा है उसमें जो अच्छे बच्चे होंगे वो उनको पसंद करेगा। तो अलग-अलग टीचर की पसंद अलग-अलग बच्चों के लिए अलग-अलग ही होती है। तो हम क्या कहते हैं कि टीचर क्या है, बायस्ड है, वो कुछ ही लोगों को ज़्यादा पसंद कर रहा है, कुछ लोगों को नहीं पसंद कर रहा है। तो ये क्या है, बायसिंग है। उसी तरीके से कोडॉन में भी बायसिंग होती है। देखिए कोडॉन बायसिंग का क्या मतलब है, हमारी बॉडी में 64 कोडॉन है, ठीक है, हमारे सेल में 64 कोडॉन है, लेकिन अमाइनो एसिड कितने कोड करने के लिए है, केवल 20 ही अमाइनो एसिड कोड करना होता है। अब इस 64 कोडॉन में से 3 तो स्टॉप कोडॉन है तो उनको माइनस कर देंगे तो 61 कोडॉन बचे, तो 61 कोडॉन को 20 अमीनो एसिड को कोड करना है। अब ऐसा तो है नहीं कि 20 कोडॉन है, 20 अमाइनो एसिड है तो एक कोडॉन एक अमाइनो एसिड के लिए होता, यहाँ 61 कोडॉन है और 20 अमाइनो एसिड है। इसका क्या मतलब हुआ, एक अमाइनो एसिड के लिए एक से ज़्यादा कोडॉन होंगे। It means more than one codon is present for a given amino acid. यही क्या है, डीजनरेसी ऑफ जेनेटिक कोड। ये जितनी भी चीज़ें हमने लिखी हैं ये किसको रिप्रेजेंट कर रही हैं, डीजनरेसी ऑफ जेनेटिक कोड, ठीक है। अब जैसे मान लेते हैं आर्जिनिन के बारे में, आर्जिनिन को कोड करने के लिए हमारे पास कितने कोडॉन हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 कोडॉन हैं। इसको आप याद कैसे करेंगे, देखिए आर्जिनिन ए और जी से मिलके बना होता है तो ए जी लिख लिया हमने, यहाँ भी ए जी लिख लिया। आर्जिनिन ए जी से मिलके बना होता है तो ए जी ए जी लिख लिया और यहाँ पे भी ए जी इस तरह से लिख दीजिए, याद हो जाएगा ना, ए जी ए जी ए जी, ठीक। अब सी जी आप लिख लीजिए, सी जी आप लगातार 4 सी जी लिख लीजिए और उसके साथ आपके पास कितने कोडॉन होते हैं, मतलब कितने न्यूक्लियोटाइड होते हैं आरएनए में, 4 ही होते हैं, ए सी जी यू, उनको लाइन से लिख दीजिए। तो ये याद करना आसान होगा आपके लिए, इसलिए आर्जिनिन का एग्जाम्पल लेके मैं समझा रही हूँ। मान लीजिए आर्जिनिन है तो आर्जिनिन के लिए हमारे जो सेल में कई सारे टीआरएनए होते होंगे। राइबोसोम क्या करता है, एक एक टीआरएनए को ला ला के कहाँ लगाता है, टीआरएनए में क्या होते हैं, मतलब इस तरीके से अमाइनो एसिड जुड़े होंगे, arginine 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 arginine, tRNA के साथ इन सभी के टीआरएनए में आर्जिनिन ही जुड़ा होगा। तो राइबोसोम प्रोटीन सिंथेसिस कर रहा है, उसको एक के बाद एक अमाइनो एसिड को ऐड करना है। अब अगर ये बताइए, अगर मान लीजिए कि एक ही यहाँ पे कोडॉन होता राइबोसोम, पूरे सेल में एक ही कोडॉन होता आर्जिनिन के लिए, तो राइबोसोम को क्या करना पड़ता, ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती ना, उसको ढूंढना पड़ता कहाँ है कहाँ है सी जी ए कहाँ है, तो टाइम लगता राइबोसोम को। जब तक उसको ढूंढ नहीं लेता इसके टीआरएनए को, तब तक वो यहाँ ऐड नहीं कर सकता था पॉलीपेप्टाइड चेन में।
तो राइबोसोम को काफ़ी मेहनत करनी पड़ती, प्रोटीन सिंथेसिस में देर होने लग जाती। इसीलिए क्या किया गया है, सिस्टम ने ऐसा बनाया हुआ है कि राइबोसोम को मेहनत ना करनी पड़े, इतने सारे ऑप्शन अवेलेबल है, वो किसी को भी सेलेक्ट कर लेगा रैंडमली, ठीक है, किसी को भी सेलेक्ट कर सकता है रैंडमली, जो ज़्यादा अवेलेबल होगा उसी को उठा के ले आएगा, यहाँ लगा देगा, आर्जिनिन ही जुड़ा, ठीक है। तो इस तरीके से राइबोसोम को काम करने में कम मेहनत करनी पड़ती है। तो वही लिखा है, more than one codon makes ribosome more efficient to perform protein synthesis in short duration of time. Ribosome की इफिशियंसी बढ़ जाती है, वो कम टाइम में ही प्रोटीन की सिंथेसिस कर देगा अगर कई सारे कोडॉन होंगे तो, ठीक। आगे देखिए, डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में क्या होता है, एक ही अमाइनो एसिड जो होते हैं डिफरेंट कोडॉन से कोड होते हैं, ठीक है, इसी को हम कोडॉन बायसिंग कहते हैं। जैसे मान लीजिए यही वाला सिस्टम है, मान लीजिए राइबोसोम जो हमारी बॉडी में है वो सी जी ए को बहुत ज़्यादा ले रहा है, सी जी ए का हमारे पास बहुत सारा टी आर एन ए है, तो सी जी ए वाले के ही कोडॉन को एंटी कोडॉन की तरह यूज़ करके आर्जिनिन को यूज़ कर रहा है। किसी और ऑर्गेनिज्म में पता चला राइबोसोम ये वाला ज़्यादा सेलेक्ट कर रहा है, किसी और ऑर्गेनिज्म में राइबोसोम ये वाला टी आर एन ए ज़्यादा सेलेक्ट कर रहा है, तो राइबोसोम की बाइसिंग हो गई ना, वो कहीं कुछ सेलेक्ट कर रहा है, कहीं कुछ सेलेक्ट कर रहा है, अलग अलग ऑर्गेनिज्म में अलग अलग होता है। इसको देखिए एक्सप्लेन करने के लिए मैंने एग्जाम्पल भी दिया है कोडॉन का, जैसे आर्जिनिन के लिए ये आपने कोडॉन्स लिख लिए, ह्यूमन ड्रोसोफिला और ई कोलाई का एग्जाम्पल दिया। मॉडल ऑर्गेनिज्म है ई कोलाई बैक्टीरिया में, ड्रोसोफिला जो है हमारे, अ, मतलब लोअर वर्टिब्रेट्स में कह सकते हैं, मतलब इनवर्टिब्रेट्स में ड्रोसोफिला हो गया और वर्टिब्रेट्स में ह्यूमन हो गया। तो देखिए ह्यूमंस में क्या है, ए जी ए और ए जी जी ही ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं, और ये वाला सी जी जी राइबोसोम इन्हीं को ज़्यादा सेलेक्ट कर रहा है, twenty two percent, twenty three percent, twenty two percent, ठीक है। सबसे कम यूज़ कौन सा हो रहा है, सी जी यू, ठीक है। लेकिन सी जी यू देखिए बैक्टीरिया ई कोलाई में सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है। यहाँ पे कौन सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है ड्रोसोफिला में, सी जी सी। तो अलग अलग ऑर्गेनिज्म में अलग अलग कोडॉन यूज़ हो रहे हैं, किस लिए ये टी आर एन ए सेलेक्ट हो रहे हैं पॉलीपेप्टाइड में जुड़ने के लिए, ठीक है। अलग अलग कोडॉन्स को सेलेक्ट किया जा रहा है ग्रोइंग पॉलीपेप्टाइड चेन को बढ़ाने के लिए या अमाइनो एसिड की एडिशन के लिए, यही कोडॉन बायसिंग है। अब देखिए total number of arginine codon हमारी बॉडी में 2000 से ज़्यादा है, ड्रोसोफिला के पास 500 से थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन ई कोलाई के पास 150 से भी कम है। तो आप ये बताइए किसमें ज़्यादा जल्दी ट्रांसलेशन होगा, ह्यूमन में, क्योंकि इसके पास बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल है, ई कोलाई में धीमे धीमे होगा, 150 से भी कम है उसके पास, उसके पास जीन भी इसी के आसपास होंगे, तो उसके तो मुश्किल हो जाती होगी, इसलिए ई कोलाई में काम धीरे धीरे होता है, हमारी बॉडी में ज़्यादा अच्छे से होता है, हमारे अंदर म्यूटेशन का रेट होने की चांसेस कम रहती हैं। तो ये आप समझ गए होंगे आई थिंक. जैसे आर्जिनिन को ऐड करने के लिए पॉलीपेप्टाइड में राइबोसोम अलग अलग टीआरएनए को चुनता है जिनके पास एंटीकोडॉन होते हैं अलग अलग कोडॉन के स्पेसिफिक, समझ गए ना। तो यही यहाँ पे बताने की कोशिश की गई है। अब देखिए कोडॉन बायसिंग किस किस चीज़ों से अफेक्टेड होती है, जीसी कंटेंट, जीनोम में जितना ज़्यादा जीसी कंटेंट होगा उतना ज़्यादा कोडॉन की बायसिंग होगी। ये कैसे होगी इतना आपको डिटेल में समझने की ज़रूरत नहीं है, आप जीसी कंटेंट बस याद कर लीजिए। अच्छा एक चीज़ और है यहाँ पे, जो मैंने डेटा लिखे हुए हैं ये आपको भी लिखना पड़ेगा एग्जाम में। अगर आपको डेटा याद नहीं हो रहा है तो आप इसको अपने मन से कोई भी डेटा लिख दीजिए, को, कौन सा कोई मैच कर नहीं जा रहा है। बस आप ये ध्यान रखिएगा कि जो ड्रोसोफिला में सी जी सी वाला ज़्यादा लिख दीजिएगा और ई कोलाई में सी जी यू वाला ज़्यादा लिख दीजिएगा। बाकी अपने में क्या हो रहा है, ए जी वाले जो है वो ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं और सी जी सी वाला ज़्यादा यूज़ हो रहा है। सी जी सी वाला ड्रोसोफिला में भी यूज़ हो रहा है। इस तरह से आप कर लीजिएगा। बाकी कोई भी नंबर कैसे भी लिख के आपको हंड्रेड के अराउंड जोड़ के लाना है, ठीक है। टोटल कितना हो रहा है सबका, हंड्रेड हो रहा है। कोई भी डेटा लिख के हंड्रेड बना दीजिएगा, ठीक है। लेकिन ये ध्यान रखिएगा एक बार जो ज़्यादा लिख दिया उससे ज़्यादा कहीं और आप मत लिख दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि यही तो कोडॉन बायसिंग को आप शो कर रहे हैं। चलिए आते हैं वापस फैक्टर्स अफेक्टिंग में जीसी कंटेंट पे, टी आर एन ए की अबेंडेंस पे। मगर अगर मान लीजिए हमारे पास ये वाला टी आर एन ए ज़्यादा है तो हम उसी को ज़्यादा यूज़ करेंगे। जीन एक्सप्रेशन पे कोई जीन कितना एक्सप्रेशन होना है, हमारी बॉडी में किसी एक पर्टिकुलर जीन का एक्सप्रेशन जब ज़्यादा होना है तो कोडॉन बायसिंग अपने आप होगी ही, क्योंकि उसमें मान लीजिए ये वाला कोडॉन बार बार आ रहा है। प्रोटीन की लेंथ पे प्रोटीन ज़्यादा लंबा होगा तो भी उसमें कोई एक पर्टिकुलर अमाइनो एसिड या कोडॉन बार बार आएगा तो भी हमें क्या करना पड़ेगा, कोडॉन बायसिंग करनी पड़ेगी। एमआरएनए के स्ट्रक्चर पे भी डिपेंड करता है, एमआरएनए का स्ट्रक्चर कितना बड़ा है, ठीक है, तो उसमें कब आ रहा है स्टॉप कोडॉन, ठीक, तो इस सब चीज़ों पे भी डिपेंड करता है कोडॉन बायसिंग। तो ये आप याद कर लीजिएगा, छोटे छोटे पॉइंट्स हैं। उसके बाद देखिए कौन कौन से डेटाबेस है कोडॉन बायस को आइडेंटिफाई करने के लिए, कौन कौन से सॉफ्टवेयर हैं जो इन डेटाबेस की यूज़ पे चल रहे हैं। तो देखिए डेटाबेस तो याद करना आसान है, codon biasing database C B D B, फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए है, ठीक है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के जीनोम का कोडॉन यूसेज डेटाबेस, ये प्रोकैरियोट का कोडॉन यूसेज डेटाबेस, ये डेटाबेसेस है। अब सॉफ्टवेयर कौन कौन से रन हो रहे हैं, कजिन हो गया, जे कैट हो गया, ए सी यू ए हो गया, इंसा हो गया, ई एन सी हो गया, सी ए आई हो गया। इसमें से आपको जितने याद हो पाएंगे कर लीजिएगा। कजिन तो आई थिंक आपको याद ही रहेगा, कजिन और काई ये सब ये दोनों याद कर लीजिएगा। काई भी आसान है, ठीक है, काई मतलब एल्गी, इस तरह से आप याद कर सकते हैं। तो ये आपके हो गए कोडॉन बायसिंग। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा क्या करना है। इसको थोड़ा सा आप समझ लेंगे तो अपने शब्दों में भी इसको लिख सकते हैं। बहुत कोई कठिन चीज़ नहीं है कि बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है, आप कुछ कर ही नहीं सकते इसमें, क्योंकि आपने पढ़ा हुआ है कहीं ना कहीं इसको, आपने मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में भी कोडॉन बायसिंग मतलब कोडॉन के बारे में तो पढ़ा ही है, उसकी डीजनरेसी के बारे में पढ़ा है, तो आई थिंक आप थोड़ा इसको और लेंदी बना के अपने आप से भी लिख सकते हैं, ठीक है। ऑल द बेस्ट कल के एग्जाम के लिए आप लोगों को। अब अच्छे से जितने भी वीडियोज़ हैं वो पढ़ लीजिएगा और बहुत ज़्यादा आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसी में से जो आना होगा आएगा, और जो क्वेश्चन आपको नहीं आता होगा उसमें भी आप वही चीज़ लिख के आएंगे जो आपने पढ़ी है। हेडिंग वो डाल देंगे आप, जो भी क्वेश्चन पूछा गया है लिखेंगे वही जो आपको पता है, जिस जिस टॉपिक के बारे में आपको सबसे अच्छा पता है, ठीक है। चलिए all the best, thank you.